नमस्कार दर्शकों, स्वस्थ जीवन कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस कार्यक्रम में बात करेंगे रूमेटोलॉजिकल डिजीजेस के बारे में और हमारे साथ स्टूडियो में हैं expert doctor Aman Sharma, professor clinical immunology and rheumatology wing, department of internal medicine, PGI. Doctor Aman, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद मुझे यहाँ बुलाने के लिए।
डॉक्टर साहब, मेरा आपसे पहला सवाल यही होगा कि बहुत तरह की रूमेटोलॉजिकल डिजीजेस हैं।
जी।
आमतौर पर हम सुनते हैं कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस, इसके अलावा और कौन-कौन सी डिजीजेस इसके अंतर्गत आती हैं?
जी। I think ये बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट सवाल है इस कार्यक्रम को शुरू करने के लिए कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस एक प्रोटोटाइप आर्थराइटिस है जिसको हम गठिया बोलते हैं, बट गठिए के और भी बहुत सारे प्रकार हैं जिनको डिफरेंट टाइप्स ऑफ आर्थराइटिस हम डिवाइड करते हैं। और उसके अलावा बहुत सारी कनेक्टिव टिश्यू डिसीज़ेज़ हैं, मसल डिजीज़ेज़ हैं और वैस्कुलाइटिस है। सो कुछ अनकॉमन बीमारियां हैं, कुछ रेयर बीमारियां हैं और कुछ कॉमन बीमारियां हैं। कॉमन बीमारियों में बिसाइड्स रूमेटॉइड आर्थराइटिस जैसे आपने पूछा है, एस एल ई हो सकता है, शोग्रेन सिंड्रोम हो सकता है, इन्फ्लेमेटरी मसल डिजीज़ेज़ हो सकती हैं और स्क्लेरोडर्मा हो सकता है। और रेयर डिजीज़ेज़ में एक पूरा ग्रुप है जिसको वैस्कुलाइटिस बोलते हैं और रिलैप्सिंग पॉलीकॉन्ड्राइटिस बोलते हैं। So there are various diseases which come under the ambit of rheumatology.
तो एक आम इंसान को जब कोई ऐसी समस्याएं आनी शुरू होती हैं, आम तो यही सुनते हैं कि जोड़ों में दर्द हुआ, इसके अलावा और क्या-क्या उसको होता है और पता चलता है कि उसको अब इलाज करवाना चाहिए?
जी, जी। अ, अगर जोड़ से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे जो जॉइंट में पेन है या जॉइंट में स्वेलिंग है, उसके अलावा अगर कोई स्किन रैश है, फीवर है, ठंडे पानी पे एक्सपोजर पे उंगलियां नीली हो जाती हैं, और अगर इंटरनल ऑर्गन्स इन्वॉल्वमेंट हो जाता है, जैसे लंग इन्वॉल्वमेंट है जॉइंट डिजीज़ के साथ, किडनी इन्वॉल्वमेंट है या हार्ट इन्वॉल्वमेंट है, तो I think ये एक क्लू, नर्व डैमेज है, सी एन एस इन्वॉल्वमेंट है। सो बेसिकली अगर मल्टी सिस्टम इन्वॉल्वमेंट हो रही है और साथ में जॉइंट डिजीज़ भी है, तो डेफिनेटली एक रूमेटोलॉजी से कंसल्टेशन, रूमेटोलॉजिस्ट से कंसल्टेशन होना चाहिए।
डॉक्टर साहब, ये सब इन्वॉल्व इन्वॉल्वमेंट्स तो समय के साथ होती होंगी, लेकिन शुरू में जब ये डिजीज शुरू होती है उस समय क्या नज़र आता है?
वेल, ज़रूरी नहीं है कि ये जो सिस्टमिक इन्वॉल्वमेंट्स हैं, अंदर के ऑर्गन्स की इन्वॉल्वमेंट है, ये लेटर स्टेज पे हों। कुछ एक बीमारियां हैं जो कि पहले साइमल्टेनियसली जोड़ और बाकी ऑर्गन्स को इन्वॉल्वमेंट के साथ भी प्रेजेंट कर सकती हैं। से फॉर एग्जांपल मैं बड़ा खुश हूँ कि आपने डिफरेंट जो डिस्कशन शुरू किया है वो बियॉन्ड रूमेटॉइड आर्थराइटिस किया है, because generally लोगों की ये भावना होती है कि जो रूमेटोलॉजिस्ट हैं वो सिर्फ जोड़ से रिलेटेड बीमारियां ही ट्रीट करते हैं, but there are many diseases जिसमें कि लंग इन्वॉल्वमेंट शुरू में हो जाता है।
जी।
आई मीन या क्लिनिकली सिग्निफिकेंट लंग इन्वॉल्वमेंट जब मरीज़ पहली बारी दिखाने आता है तभी होता है, या हार्ट की इन्वॉल्वमेंट शुरू में हो जाती है, या इवन किडनी डैमेज शुरू में हो जाता है। सो, बहुत सारी कनेक्टिव टिश्यू डिजीजेज हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एस एल ई है, एक सब्सटैंशियल सबसेट में किडनी इन्वॉल्वमेंट मरीज़ का शुरुआत में ही हो सकता है, और अदर अगर शुरू में किडनी इवैल्यूएशन नहीं किया गया तो डैमेज अगर अप्रोप्रिएटली उसको ट्रीट नहीं करते तो डैमेज ज़्यादा हो सकता है। फॉर एग्जांपल स्क्लीरोडर्मा है जिसमें सिग्निफिकेंट लंग इन्वॉल्वमेंट या हार्ट इन्वॉल्वमेंट जिसको हम पल्मोनरी आर्टेरियल हाइपरटेंशन बोलते हैं, वो भी reasonable early part of disease में भी हो सकता है। सो, और वैस्कुलाइटिस है जिसमें कि catastrophic lung haemorrhage, renal failure may be the first manifestation which can even be life threatening. So ये भावना कि जो बाकी ऑर्गन्स हैं वो बहुत लेट स्टेज पे होंगे, it may not hold true for all rheumatological diseases, rather sometimes they might appear early.
right.
हो सकता है वही जल्दी भी हो जाए वो।
तो डॉक्टर साहब, आपने जिक्र किया कि किडनी इन्वॉल्वमेंट हो सकती है, रीनल फेलियर हो सकता है।
जी।
तो एक इंसान को तो जब किडनी कोई कोई समस्या होगी तो वो नेचुरली किडनी एक्सपर्ट के पास जाएगा, नेफ्रोलॉजिस्ट के पास जाएगा, जोड़ों में दर्द है तो ऑर्थोपेडिशियन के पास जाएगा।
जी।
एक रूमेटोलॉजिस्ट के पास कैसे पहुंचे?
ये अगेन बहुत ही अच्छा और इम्पोर्टेंट सवाल है कि जब भी ये हम जनरली एक पीस मील या छोटे छोटे पीसेस में चीज़ एक सिचुएशन को देखते हैं। This is just like blindfolded people trying to describe an elephant.
जी।
जैसे कि आंखों पे पट्टी बांधी हो और हाथी को वो कभी टांग, कोई टांग पकड़ता है, कोई पूंछ पकड़ता है। Unless we take look at the total picture we not really know what is unfolding. So अगर किडनी के साथ फॉर एग्जांपल ऑब्वियसली किडनी की प्रॉब्लम होगी तो लोग किडनी विशेषज्ञ के पास जाएंगे, बट अगर इवन पेशेंट को भी ये अवेयर होना चाहिए कि अगर किडनी इन्वॉल्वमेंट के अलावा कोई भी और सिम्टम हो रहा है, फॉर एग्जांपल फीवर हो रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल सिम्टम्स हो रहे हैं, जॉइंट डिजीज़ हो रही है, लंग में इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, सांस की दिक्कत आ रही है, हार्ट की इन्वॉल्वमेंट हो रही है, डेफिनेटली वैसे तो नेफ्रोलॉजिस्ट भी ट्रेंड होते हैं to pick up rheumatological diseases जो कि किडनी इन्वॉल्वमेंट शो करती हैं, but I think sometimes if even a physician who is treating the patient is not aware, तो मरीज़ को खुद अवेयर होना चाहिए और रूमेटोलॉजिस्ट के पास जाना चाहिए।
आपने कह तो दिया, लेकिन बहुत मुश्किल है एक मरीज़ का इतना अवेयरनेस होना। मुझे आशा है कि आज की हमारी ये बातचीत शायद लोगों में वो अवेयरनेस बना पाए कि हाँ, मेरे को रूमेटोलॉजिस्ट के पास जाना है।
आपका यस, आपका I think this will go a long way. हमारी जितनी पॉपुलेशन है इस मुल्क की, और I think एक छोटे छोटे स्टेप्स हर स्टेज पे हमारे को लेने पड़ेंगे, चाहे वो प्रिंट मीडिया है या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है या सोशल मीडिया है, सब में हमारे को लोगों को जागरूक करने की आवश्यकता है। और मेरे को आजकल लगता है कि टेक्नोलॉजी का जो जो युग है, जितना ये 10 या 20 साल पहले चैलेंजिंग था, उससे आज उतना चैलेंजिंग नहीं है। फॉर अ सिंपल रीज़न कि आज आप देखिए कि हमारे मोबाइल स्मार्टफोन यूज़र्स कितने हैं। अगर कोई भी प्रोग्राम हम डिफरेंट व्हाट्सएप ग्रुप्स पे या अलग अलग सोशल मीडिया के ऊपर शेयर करते हैं, इल बी सरप्राइज कि इसकी रीच बहुत इनॉर्मस है। आई थिंक हम सबको मिलके चलना पड़ेगा।
एग्जैक्टली डॉक्टर साहब, और हमने इसी सिलसिले में एक आपके ही पेशेंट थे शुभम कालरा, उनकी भी मल्टी ऑर्गन इन्वॉल्वमेंट थी और हम हमारी उनसे बातचीत हुई। आइए वो देखें वो क्या कहते हैं।
जी।
मैंने अपनी पढ़ाई सर्वहितकारी विद्या मंदिर सुनाम और स्लाइट लोंगोवाल और विद्या रतन पॉलिटेक्निक कॉलेज रोपड़ से की है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं अब बहुत स्वस्थ हूँ और पहले मुझे गठिया नामक रोग हुआ था, जिसका इलाज मेरा PGI CHANDIGARH में चल रहा है।
ਫਿਊਚਰ ਦਾ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਜੋ ਮੈਡੀਸਨ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਚੱਲਣਗੀਆਂ। Improvements actually they can't describe ਕਿ ਹਾਂ ਇੰਨਾ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਡਾਕਟਰ ਜਸਟੀਫਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਇੰਪਰੂਵਮੈਂਟ ਨੂੰ। ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਲੋਂ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋਇਆ, ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਜਾਏ। ਚਲੋ ਜਿੰਨਾ ਹੁਣ ਤੱਕ ਠੀਕ ਆ, ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਰੱਬ ਦਾ ਵੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ।
मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे डॉक्टर मिस्टर Aman Sharma, जो कि PGI में गठिया डिपार्टमेंट में HOD हैं, ये हमारा लगभग पाँच साल से इलाज कर रहे हैं। पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि पहले मेरी सेहत बिल्कुल ही मतलब ख़राब थी और मैं बच्चों को ट्यूशन क्लासेस देता हूँ, जिसमें मैं मैथ, साइंस और इंग्लिश पढ़ाता हूँ।
डॉक्टर साहब, इन्होंने कहा कि पहले मेरी तबीयत बिल्कुल ख़राब थी, आज ये बच्चों को ट्यूशन्स पढ़ाते हैं।
जी।
ये किस तरह बाकी इन्वॉल्वमेंट्स हुई और कैसे ये सब हुआ, हमारे दर्शकों को बताइए।
आई थिंक ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी है इसमें, और एक बड़ी पॉजिटिव स्टोरी भी है। ये बच्चा जो है करीब आई थिंक उन्नीस बीस साल का होगा जब ये हमारे को एक कंसल्टेशन लिया गया। मेरे को याद है कि मेरी एक स्टूडेंट, हमारी एक डीएम स्टूडेंट थी रूमेटोलॉजी की, जिसने कहा कि सर एक न्यूरोलॉजी में मरीज़ भर्ती है जो कि ऑलमोस्ट लाइक जिसको न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम थी काफ़ी देर से, उसकी इनवॉलंटरी मूवमेंट्स हो रही थी, उसको बुखार हो रहा था, उसका वेट लॉस हो गया था, लिटरली जिसको अंग्रेज़ी में हम कहते हैं कि vegetative state, almost like vegetative ही है, मतलब एक बिल्कुल इकट्ठा होके एक मंजे के ऊपर पड़ा हुआ था। He couldn't even extend his legs, वो और किसी से कम्युनिकेट करने में भी उसको दिक्कत हो रही थी।
और आज देखिए किस तरह सबसे बातचीत कर रहा है, पढ़ा रहा है।
उस बातचीत कर रहा है जी।
ये सब चेंज कैसे आया इस ट्रीटमेंट में?
ये इसमें ऐसा हुआ कि हमने जब देखा इसको तो उस वक़्त इसको न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम के साथ प्रॉब्लम बढ़ने के कारण बुखार होना शुरू हो गया। बुखार होने के बाद इसकी हार्ट की फंक्शनिंग जो है वो हम जैसे इजेक्शन फ्रैक्शन बोलते हैं, फंक्श कंट्रैक्टिलिटी जो हार्ट की है सिर्फ ट्वेंटी परसेंट रह गई थी, जो कि नॉर्मल से और ऑलमोस्ट वन थर्ड से भी कम है।
जी।
और उसके अलावा इसको नर्व डैमेज था, तो और इसके और इंटरनल ऑर्गन्स में जैसे ऑर्गन इन्फार्क्ट्स भी थे, और इसके इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स बहुत बड़े हुए थे, ई एस आर बढ़ा हुआ था, सी आर पी बढ़ा हुआ था। तो उस वक्त हम हमने सोचा कि क्या इसको एक सिस्टमिक रूमेटोलॉजिकल डिजीज़ है जो कि ब्रेन, हार्ट, नर्व्स, आर्थराइटिस वो सब कुछ कर रही है। तो हमने न्यूरोलॉजिस्ट की हेल्प से डायग्नोसिस इस्टेब्लिश किया, इसका नर्व बायोप्सी किया गया जिसमें वैस्कुलाइटिस आया, इसको ट्रीट किया गया। तो इतना ग्रेटिफाइंग रिजल्ट हुआ कि वो जो बंदा बिल्कुल ही इकट्ठा होकर एक बेड पे पड़ा हुआ था, ऑलमोस्ट अनरिस्पॉन्सिव था, वो ठीक हुआ। वो self dependent to the extent कि वो ऑल्दो इसका, क्योंकि इसके ऑलरेडी कंट्रैक्चर्स वगैरह बने हुए थे, तो I can't say that he can walk independently as his brother was saying, but at least he is living to tell the story.
Exactly.
और उसकी किडनी इन्वॉल्वमेंट हुई बाद में, फिर he become independent to the extent के ये अब बच्चों को पढ़ा रहा है। इसकी मदर जो है, मैंने जब इससे पूछा भी अब लड़का कैसा है, तो she had tears in her eyes. वो कहती कि डॉक्टर साहब मैं कहती नहीं कि ज़्यादा अच्छा है क्योंकि कहीं हमारी नज़र ही ना लग जाए। So somebody who was almost written off, he is now almost dependent upon himself, is I think a story, although we would wish that he improves further.
ji, it is a big success doctor साहब। पहले वो डिपेंडेंट था, आज वो लोगों की मदद कर रहा है, पढ़ा रहा है, एक सोसाइटी के लिए पॉजिटिव काम कर रहा है।
जी, एब्सोल्युटली
तो बहुत सही समय पे वो इंटरवेंशन हुई, लेकिन एक आम डॉक्टर को या किसी को भी पता कैसे चलेगा कि इसको वैस्कुलाइटिस था?
जी। हाँ, ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। वैस्कुलाइटिस इटसेल्फ की बहुत सारी वैरायटीज़ होती हैं। Small vessel vasculitis, basically vasculitis means blood vessel की इन्फ्लेमेशन।
जी।
सो हार्ट से जो एक बड़ी आर्टरी निकलती है, अगर उसकी इन्वॉल्वमेंट है तो लार्ज वेसल वैस्कुलाइटिस होता है, then medium vessel vasculitis, small vessel vasculitis, and there are वो और भी अलग वैरायटीज़ होती हैं।
प्रिडोमिनेंटली अगर, जैसे मैंने शुरू में कहा, अगर फीवर हो रहा है, वज़न कम हो रहा है और कॉन्स्टिट्यूशनल सिम्टम्स हैं, नई न्यू ऑनसेट हाइपरटेंशन है, किडनी इन्वॉल्वमेंट है, लंग इन्वॉल्वमेंट है, नर्व डैमेज है, और मोर सो जब ये सारे डिफरेंट ऑर्गन इन्वॉल्वमेंट बड़ी रैपिडली इकट्ठे एकदम से आएँ और स्किन के ऊपर रैशेज हो जाएं, तो ये then it is a big suspicion कि ये वैस्कुलाइटिस हो सकता है।
जी। डॉक्टर साहब, मुझे मुझे लगता है कि यहाँ पर एक डॉक्टर का बहुत बड़ा रोल है।
एब्सोल्युटली
जो भी ट्रीटिंग डॉक्टर है, चाहे जैसे उस समय एक न्यूरोलॉजिस्ट ने आपको रेफ़र किया, वैसे ही जो भी पेशेंट जा रहा है, आपका डॉक्टर्स के लिए क्या मैसेज होगा कि वो किस समय एक रूमेटोलॉजिस्ट को रेफ़र करें पेशेंट?
जी। I think ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल अगेन है। आपने पहले किडनी डॉक्टर्स की भी बात करी।
जी।
किडनी डॉक्टर्स की भी ट्रेनिंग जो है वो अगर ऐसे सेंटर में है जहाँ पे बहुत सारे वैस्कुलाइटिस देखे जाते हैं, तो वो तो इन बीमारियों को क्विकली, जैसे पीजीआई में ट्रेनिंग है या एम्स में ट्रेनिंग है या बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं भारत की और, तो फटाफट इसको पिक कर लेते हैं। बट कई बार ऐसा भी हो जाता है कि उनको लगता है कि अब क्रेटिनिन फॉर एग्जांपल बढ़ गया तो अब ये तो क्रॉनिक किडनी डिजीज़ हो गई, पेशेंट को डायलिसिस चलता रहेगा। हालांकि डिस्पाइट the fact कि अगर क्रेटिनिन बढ़ा भी हुआ है, इन बीमारियों में ये एक ऐसा रीनल फेलियर होता है कि अगर आप इम्यूनोसप्रेशन के साथ उसको ट्रीट करो, पेशेंट कंप्लीटली ठीक भी हो सकता है और पार्टली ठीक भी हो सकता है, टू the extent that अगर वो पहले डायलिसिस डिपेंडेंट था तो डायलिसिस इंडिपेंडेंट हो जाएगा। So if unless the patient comes very late in the course of illness, either he will improve completely और इवन पार्टली, जिसमें कि वो he may not require dialysis. पर उसके लिए वो नेफ्रोलॉजिस्ट जो हैं, even in the field they have to be very aware, because अगर आप उसको टाइमली ट्रीट नहीं करते then that reversibility जो है वो इरिवर्सिबिलिटी में कन्वर्ट हो जाती है। सिमिलरली अगर लंग हैमरेज है, बहुत सारी हम ये देखते हैं कि बुखार हुआ, खांसी बलगम हुई, बलगम में चेस्ट एक्सरे कराया गया तो उसमें कोई शेडो आ गई। तो अमूमन हिंदुस्तान में क्योंकि टीबी बहुत कॉमन है तो लोग सोचते हैं कि शायद ये टीबी हो गई या निमोनिया हो गया या इन्फेक्शन हो गई। बट अगर उसमें स्किन रैश भी हो रहा है या किडनी इन्वॉल्वमेंट भी हो रही है तो वो उसको एंटीबायोटिक्स या एंटी ट्यूबरकुलर की बजाय इम्यूनोसप्रेशन स्टेरॉइड वगैरह चाहिए होगा। तो then physician has to be aware कि जो हर फीवर है, हर खांसी में बलगम में खून आ रहा है और अगर स्किन रैश और रीनल फेलियर वगैरह है तो वो इन्फेक्शन ही नहीं है, immunological diseases can also contribute, और उसमें तो ट्रीटमेंट बिल्कुल ही डिफरेंट है, और अगर आप ट्रीट नहीं करोगे तो पेशेंट के डैमेज हो जाएगा।
आपने जिक्र किया कि आपको immediately heavy dosages of steroids देने पड़ते हैं।
जी।
तो एक सोसाइटी में एक uh, प्रचलित सी बात है कि स्टीरॉइड्स दे दिए, अरे बहुत खतरा है।
जी।
तो कई बार वो पेशेंट लेते भी नहीं है और डॉक्टर भी देने में डरते हैं उस स्थिति में। तो कैसे इसको हैंडल करना?
अगेन बहुत अच्छा सवाल है। आ, ये इसका जवाब, ये तो सबसे कॉमनेस्ट एक्चुअली सवाल है जो मैं अनकाउंटर करता हूँ अपने आउट पेशेंट में, और हम ये मरीज़ों को ये बताते हैं कि देखिए बात ये है कि दो चीज़ें हैं जो मरीज़ का नुकसान हमेशा करती हैं। कल्चरली हमारे सोसाइटी में ऐसा है कि जो कि वेस्ट में नहीं है, कि हमारे यहाँ जो मैं मरीज़ों को बोलता हूँ कि सलाह मुफ्त में मिलती है।
जी।
द मोमेंट एक डॉक्टर ने प्रिस्क्रिप्शन दिया कि प्रेडनिसोलोन लेना है या स्टेरॉयड लेना है, the first thing that he will do, वो जाके केमिस्ट के पास जाएगा, तो केमिस्ट बोलेगा अरे डॉक्टर ने ये दवाई लिख दी, इसका तो बड़ा नुकसान होता है। अब मैं उसको यही, और दूसरा ये होता है कि आ, कितना क्वांटम हम स्टीरॉयड का दिया गया है। सो इन क्वेश्चंस को हम कैसे टैकल करते हैं, मैं मरीज़ को बताता हूँ कि वो केमिस्ट को या हमारे दोस्तों को ये तो पता है कि स्टेरॉयड से क्या होता है, पर उनको ये नहीं पता है कि बीमारी क्या कर सकती है।
Exactly exactly.
और जब दूसरी चीज़ ये मैं बोलता हूँ कि अगर बॉर्डर के ऊपर लड़ाई हुई हो रही है और मरीज़ और वो आर्मी जो एनिमी आर्मी है वो हमारे घर तक आ गई है, तो हम अगर अपने एम्यूनिशन का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो जो आगे से फायरिंग होगी वो इससे ज़्यादा भयावह होगी। सिमिलरली अगर कोई बीमारी ऐसी है जिसका अप्रोप्रिएटली स्टेरॉयड से या इम्यूनोसप्रेशन से ट्रीटमेंट नहीं दिया गया तो वो it might take it might be life threatening, उससे जान भी जा सकती है, जो कि हमारे केमिस्ट और हमारे फ्रेंड्स बिल्कुल भी अवेयर नहीं होंगे।
तो ये वंडर ड्रग्स हैं, डॉक्टर्स को इस्तेमाल करने पड़ते हैं और वंडरफुली इसकी रिकवरी भी होती है इनके साथ।
Absolutely. एब्सोल्युटली there are
तो किसी भी इंसान को, किसी भी मरीज़ को मुझे गूगल देखकर ये नहीं समझ जाना चाहिए कि हाँ मुझे ये नहीं करना, डॉक्टर से ही पूछना है।
एब्सोल्युटली, बिकॉज बहुत सारे मरीज हैं जो कि आज जिंदा हैं बिकॉज उनमें टाइमली अप्रोप्रिएटली स्टीरॉयड्स यूज़ किए गए। हाँ, ये केयरलेसली या कैजुअली यूज़ नहीं होने चाहिए, बट हाँ, अगर मैं दूसरा सवाल जो हमेशा मैं पेशेंट्स को बोलता हूँ, भाई अगर तुम्हारे केमिस्ट को पता है कि इससे साइड इफ़ेक्ट्स हैं, अगर तुम्हारे दोस्तों को पता है इससे साइड इफ़ेक्ट है, तो थोड़ा बहुत हमें भी पता होगा कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं।
जी जी।
तो हम एक तो वो अप्रोप्रिएट डोज में यूज़ करेंगे और जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं हम उनको मॉनिटर करेंगे। तो अगर हम यूज़ कर रहे हैं, हम बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ यूज़ कर रहे हैं, और अगर हम नहीं करेंगे तो बीमारी क्या करेगी। जैसे बच्चे की स्टोरी आपने देखी है, अगर आप हार्ट उड़ गया, आपका ब्रेन उड़ गया, आपकी नर्व्स उड़ गई, तो हमने स्टीरॉइड्स को बचा के क्या करना है अगर मरीज ही नहीं बचेगा।
बचा के क्या करें। बहुत अच्छा कहा कि इस एम्यूनिशन को इस्तेमाल करना है और समय देखना है कि कब करना है।
एब्सोल्युटली
डॉक्टर साहब, आपके एक और पेशेंट थे रूमेटोलॉजी डिपार्टमेंट के, जो कि सिंगापुर से हिंदुस्तान आए, उनका भी मल्टी इन्वॉल्वमेंट थी ऑर्गन्स की, और किस तरह रूमेटोलॉजिकल ट्रीटमेंट के बाद उनकी इम्प्रूवमेंट हुई, उनसे भी हमने बात की।
जी
आइए उनको भी हम देखते हैं वो क्या कहती हैं।
जी।
जी, हमारे दर्शकों को बताइए कि किस तरह रूमेटोलॉजी का ट्रीटमेंट होने के बाद आपकी सिस्टर अश्विनी बाला इम्प्रूव की और कैसे डायग्नोज हुआ।
तो हम यहाँ पर अक्टूबर 18, 2022 में आए थे।
तो एट दैट टाइम मेरी सिस्टर की पोजीशन बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी, एपिटाइट भी नहीं था, वेट लॉस हो चुका था, होल बॉडी पेन रहता था, आईज भी रेड रेड रहती थी और not able to move, not able to sit. But जब अमन सर के साथ कांटेक्ट में आए तो उन्होंने काफ़ी इम्प्रूवमेंट की। अब उनकी आईज भी अच्छा मतलब विजिबल है, मतलब रेड नहीं है, प्रॉपरली वो देख सकती हैं। और जो उनका वेट है वो नाइन के जी इंक्रीज हो गया था और फिर कोई बॉडी पेन नहीं है अभी, एपिटाइट भी बहुत अच्छा है। Now she is able to move, sit और वो अपने डेली वर्क कर सकती हैं। आफ्टर रूमेटोलॉजी हेल्प उनका जो थ्रोट सर्जरी था वो भी सक्सेसफुल रहा। Now she is able to talk, मतलब कुछ हद तक वो अच्छे से बात कर सकती हैं। सर डायग्नोज हुआ था auto immune disease, sixty to seventy percent she is improved now.
तो उनको कहिए एक बार हमारे दर्शकों के साथ केवल ये छोटा सा एक लाइन बोल दें, कुछ भी जो बोलना चाहें।
I'm Ashwini Wala. I want to share कि मेरी ट्रीटमेंट डॉक्टर अमन सर ने की है एंड मेरे को इस रूमेटॉइड आर्थराइटिस से सर्वाइव करना सिखाया है। Now I am very improved.
हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much.
डॉक्टर साहब इनके बारे में भी बताइए, ये और भी बात करना चाहती थी लेकिन क्योंकि इनकी ट्रैकियोस्टमी हो रखी है तो बहुत क्लियर नहीं था, इसलिए हमने उनकी सिस्टर से बात की। आप हमें बताइए कि किस तरह टाइमली इंटरवेंशन के साथ आज उनकी इतनी इंप्रूवमेंट है।
अगेन uh, ये uh, 2017-18 से सफ़र कर रही हैं और ये सिंगापुर में थी। इनको शुरुआत में सांस की दिक्कत हुई, सांस की नली इनकी कॉन्ट्रैक्ट कर गया, जैसे सबग्लॉटिक स्टेनोसिस हम उसको बोलते हैं। उसके लिए इमरजेंसी एक रास्ता यहाँ बनाना पड़ा सांस लेने के लिए, जिसको ट्रेकियोस्टमी बोलते हैं। उसके बाद इनकी ब्रेन इन्वॉल्वमेंट हुआ, इनको ब्रेन में डिफरेंट इन्फार्क्ट्स हुए, स्ट्रोक्स की यू कैन से, जैसे स्ट्रोक्स आम आदमी समझता है। फिर उसके बाद इनकी किडनी इन्वॉल्वमेंट हो गई, जिसमें कि इनको पीस यू नो यूरिन के रास्ते में ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, तो सर्जरीज हुई सिंगापुर में, तो उसमें फिर इनको, इनको यूरोलॉजिस्ट ने ट्रीट किया। उसके बाद इनको थोड़ा सा यू नो यहाँ ये गायनी डिपार्टमेंट में भर्ती हुई थी, इन्फेक्शन, सीवियर इन्फेक्शन, इनकी एक्चुअली हालत इतनी ज़्यादा बिगड़ गई थी कि इनकी सिस्टर वहाँ सिंगापुर गई और सिंगापुर जाने के बाद उन्होंने देखा कि शी इज़ नॉट वेल, तो उन्होंने वहाँ से डिस्चार्ज कराया और पीजीआई लेके आए सिंगापुर से।
जी।
तो जब ये एडमिटेड थे तो ये बहुत चैलेंजिंग सिचुएशन था, क्योंकि इनको बहुत बुखार चल रहा था, हाई ग्रेड फीवर, इन पस आ रही थी, इन्फेक्शन का एविडेंस था, तो एंटीबायोटिक दिए गए। Good thing was, as I say, the beauty about PGI is PGI works as a team.
जी।
तो गायनी की टीम ने ये सोचा appropriately in the early part when she was here कि जी रूमेटोलॉजिकल कंसल्टेशन लेना चाहिए कि ये मल्टी सिस्टम इन्वॉल्वमेंट है।
तो इनमें लंग्स में इन्वॉल्वमेंट थी, एयरवे में इन्वॉल्वमेंट थी, आँखों के बारे में वो बात कर रहे थे, वो इन्वॉल्वमेंट थी, और you know there were other issues also.
जी।
तो उसके बाद हमारे को लगा कि ये वैस्कुलाइटिस हो सकता है, हमने टेस्ट कराया, वो पॉजिटिव आया, बायोप्सी का भी एविडेंस आया, सारी चीज़ें इन नटशेल हमने ये देखा कि इनको फिर स्टेरॉयड दिया गया, पहले थोड़ा सा डोज स्टेरॉयड दिया, उससे बुखार उतरा, फिर हायर डोज ऑफ स्टेरॉयड दिया गया जिससे इनकी हालत और अच्छी हुई, फिर और इम्यूनोलॉजिकल इम्यूनोसप्रेशन ट्रीट किया गया, she had ANCA vasculitis.
जी।
तो अभी almost I think ten months हो गए हैं, टेन मंथ्स में दस ग्यारह किलो इनका वज़न बढ़ गया है। You can see the picture when she was in Singapore, she is now independently walking around, she is very happy. जब भी आती हैं she has a smile on the face and she is she is kind of getting ready to go back to Singapore. एक थोड़ सर्जरीज रहती हैं इनकी, जो कि ये जब चार महीने के बाद आएंगी तो उसके बाद फिर वो प्लान्ड है, क्योंकि इम्यूनोसप्रेशन चल रहा था। But as I can say just like the first patient, इनकी भी काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट हो गई है। कुछ इश्यूज हैं जो कि ग्रेजुअली टैकल किए जाएंगे, बट इसमें भी अगेन अगर अगर देखें तो ये सिर्फ सिंगल इन्वॉल्वमेंट नहीं है, ये बहुत सारे डिफरेंट ऑर्गन्स की simultaneous involvement and she is suffering for four five years.
बहुत। और ये पीजीआई के लिए तो बहुत गर्व की बात है कि देखिए सिंगापुर, जिसका कि कहते हैं कि दुनिया भर में बहुत अच्छा हेल्थ सिस्टम है, वहाँ से पेशेंट यहाँ आई और इतना अच्छा इम्प्रूवमेंट हुआ।
Ji, I would say कि PGI is a temple of learning for all doctors.
Ji.
We are fortunate, I am personally fortunate and all those doctors who work in PGI are fortunate कि हमारा एक्सपीरियंस because of इतने जो पेशेंट्स आते हैं वही हम सब डॉक्टर्स को एक्सपीरियंस दे के जाते हैं। And I think experience in PGI is unmatched. कोई भी डिपार्टमेंट में जो बंदा काम करता है वो इतना वेल्थ ऑफ उसको एक्सपीरियंस मिलता है कि ये कोई मेरे क्रेडिट वाली बात नहीं है। It is just because मैं पीजीआई में काम करता हूँ और हमें एक्सपोजर मिलता है डिफरेंट सिचुएशन को टैकल करने का, इमरजेंसी सिचुएशंस को टैकल करने का, और we are reasonably confident even in difficult situations. I mean here these were two situations where we our back was against the wall, but we have had a reasonably good outcome. अब गठिया वाला इलाज तो कोई भी बाहर कर सकता है, बट ये है जो रूमेटोलॉजिस्ट कर सकता है कि जो बाहर शायद मुश्किल होगा।
जी। डॉक्टर साहब, हमने अभी तक बात की कि रूमेटोलॉजिकल डिजीज़ेस हुई, उसका इलाज हुआ। मेरे जहन में सवाल आ रहा है कि होती ही क्यों है रूमेटोलॉजिकल डिजीज़ेस?
ये बहुत अगेन इंपॉर्टेंट सवाल है। आ, हम पिछले तीन चार दशकों में इसकी अंडरस्टैंडिंग पैथोजेनेसिस की डिफरेंट डिजीज़ेस की बहुत क्लैरिफाई हुई है रिसर्च के कारण, बट पिन पॉइंट करना कि किसी एक ही कारण से हुआ है वो अभी नहीं है। अब ये सिंपलिस्टिक व्यू, बहुत सारी डिफरेंट बीमारियां और उसके डिफरेंट पैथवेज हैं, बट सिंपलिस्टिक व्यू है कि एक जेनेटिकली प्रिडिस्पोज्ड ग्रुप में अगर कोई एनवायरमेंटल ट्रिगर आता है, जिनमें से नोन ट्रिगर्स में स्मोकिंग है, इंडस्ट्रियल पोल्यूशन है या जिंजिवाइटिस है, वो उस एक सारे जेनेटिक वालों में नहीं, एक पर्टिकुलर जेनेटिक टाइप में उस वो स्विच ऑन कर देता है इम्यून सिस्टम को, जिससे कि these are auto immune means अपनी इम्यूनिटी अपनी ही बॉडी के अगेंस्ट काम करने शुरू कर जाती है। और वो डिपेंड करता है कि कौन सी ऑटो इम्यून डिजीज़ है, उस हिसाब से वो उस तरह की क्लिनिकल प्रेजेंटेशन होती है और उसी से हम डायग्नोज करते हैं। We what we do is pattern recognition. अगर ये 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 है तो ये एक बीमारी है, अगर ये दो चीज़ें साथ में हैं तो ये दूसरी बीमारी है। तो इस तरीके से different there are diverse group of diseases which are rheumatologist treats.
Doctor साहब, क्या कोई हम अपने लाइफस्टाइल में, डाइट में, ज़िंदगी में कोई ऐसा चेंजेस कर सकते हैं कि हम इनको प्रिवेंट कर सकें?
वेल, हम 100% प्रिवेंट कर सकते हैं एज ऑफ नाउ वो तो नहीं कहा जा सकता, but definitely there are certain things which have been understood like smoking. Smoking causes the severity of rheumatoid arthritis और बहुत सारी अलग रूमेटिक डिजीजेज में। Uh, फिर गम हेल्थ, जिंजिवाइटिस जैसे मैं बोल रहा था, I am talking with respect to rheumatoid arthritis.
जी।
और कुछ डेटा वेस्ट और हेल्दी लाइफस्टाइल, आपको व्यायाम करना चाहिए, अच्छी डाइट खानी चाहिए, हेल्दी न्यूट्रिशन रखना चाहिए, प्लांट बेस्ड डाइट्स होनी चाहिए और you know junk food जो है वो अवॉइड करने चाहिए, अल्कोहल अवॉइड करना चाहिए, smoking as I said should definitely be avoided.
Doctor साहब, कार्यक्रम के आखिर में आप हमारे दर्शकों को क्या संदेश देंगे?
मैं सिर्फ uh, ये संदेश देना चाहूँगा वो सारे दर्शकों से जो कि खुद पेशेंट्स हैं या पेशेंट्स के रिलेटिव्स हैं या पब्लिक एट लार्ज, कि अगर आपकी फैमिली में, आपकी फ्रेंड्स ग्रुप में या आपके एक्वेंटेंसेस में कोई भी आदमी ऐसा है जिसको कि जोड़ से रिलेटेड डिजीज़ है, तो वो रूमेटोलॉजिस्ट के पास जाए। और डेफिनेटली अगर जोड़ के अलावा और कोई भी सिम्टम्स है जैसे fever, rash, kidney involvement, lung involvement, फिर तो ये ऑब्लिगेटरी है कि सिर्फ रूमेटोलॉजिस्ट के पास ही जाए।
ही जाए।
यही मेरा एक मैसेज रहेगा।
Dr. Aman Sharma, आप दूरदर्शन स्टूडियोज़ में आए और आपने रूमेटोलॉजिकल डिजीज़ेस के बारे में इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद संजीव जी।
दर्शकों, इसी के साथ ही अपने साथी Sanjiv Dosajh को स्वस्थ जीवन कार्यक्रम यहीं समाप्त करने की इजाज़त दीजिए। नमस्कार।
नमस्कार।
ये कार्यक्रम आप DD CHANDIGARH, डीडी पंजाबी और डीडी हरियाणा पर देख सकते हैं और डीडी पंजाबी सैटेलाइट के सभी प्लेटफॉर्म्स पर उपलब्ध है।